नमस्कार, मैं हूं मनीष मेहता और आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं झारखंड के कृषि मंत्री रणधीर सिंह। हम सीधे उन्हीं के पास चलते हैं। रणधीर जी, सबसे पहले तो Zee Bihar Jharkhand में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि पिछले 48 घंटे के दौरान अगर झारखंड में जो सबसे चर्चित चेहरों की अगर हम बात करें तो उन 6 चर्चित चेहरों में से एक आप थे। मैं बात कर रहा हूं जेवीएम के जो बागी विधायक कल तक कहलाते थे और अब आप भाजपा के विधायक कहला रहे हैं। ये जो डिफरेंस आया है पिछले 24 घंटे के अंदर, इसको किस तरह से आप देख रहे हैं?
नहीं, बागी विधायक तो हम लोग पहले भी नहीं थे। आप देखें, हम लोगों ने इस राज्य के 3.25 करोड़ जनता के हित में और झारखंड में आप देखें पिछले 14 साल के इतिहास को देखें, आदरणीय मुख्यमंत्री श्री रघुवर दास जी के नेतृत्व वाली सरकार के पहले के कार्यकाल को देखें तो लगातार एक अस्थिर सरकार, एक अस्थिरता का दौर चल रहा था झारखंड में। लगातार सरकार बनती थी, राष्ट्रपति शासन लगता था, फिर दूसरे दल के लोग आ जाते थे सत्ता में। लगातार इस तरह का जो विकास की गति जिस तेजी से झारखंड को बढ़ना चाहिए था, झारखंड, उत्तराखंड और छत्तीसगढ़ राज्य बने, लेकिन झारखंड बहुत पीछे हो गया। और हम लोगों ने एक पूरी सर्वसम्मति से झारखंड विकास मोर्चा पार्टी का और 2/3 विधायक हम लोग एक साथ सभी सामान्य विधायक ने पार्टी में विलय किया भाजपा में। नीति संगत हम लोगों ने विलय किया, विधि सम्मत हम लोगों ने विलय किया और एक जजमेंट आया माननीय स्पीकर के न्यायालय में, तो एक न्याय हम सभी को मिला और एक 3.25 करोड़ जनता के हित में एक न्याय आया। और निश्चित रूप से ये लाजमी था और ये होना ही था, क्योंकि एक हम लोगों ने विधि सम्मत विलय किया था भारतीय जनता पार्टी में, तो निश्चित रूप से इससे काफी सुकून मिला झारखंड में। विकास की जो गति यहाँ तेजी से चल रही है रघुवर दास जी के नेतृत्व में, इसको और बल मिला विकास की गति।
आप कह रहे हैं आपको न्याय मिल रहा है। विपक्षी पार्टियों के नेताओं की बात करें तो वो आपको कई तरह के अलंकार दे रहे हैं, कोई आपको पलटू मार कह रहा है, कोई आपको मौका परस्त कह रहा है, और सवाल वो उठा रहे हैं जो विपक्षी पार्टी के जो प्रमुख नेता हैं, चेहरे हैं, चाहे हेमंत सोरेन हो, डॉक्टर अजय हो, यानी यहाँ तक कि बाबूलाल मरांडी भी कई सवाल खड़े कर रहे हैं, गंभीर सवाल।
नहीं, अब मैं डॉक्टर अजय की बात करें तो डॉक्टर अजय सबसे बड़े पलटू राम है, जो खुद झारखंड विकास मोर्चा से उन्होंने वो सांसद बने और खुद आज कांग्रेस में है वो। जहाँ तक रही बात माननीय बाबूलाल मरांडी जी की बात, वो खुद भारतीय जनता पार्टी ने उनको रोड से उठाकर इस राज्य का प्रथम मुख्यमंत्री से बनाने का काम उन्होंने किया था, वो भारतीय जनता पार्टी के नहीं हुए। तो जो लोग आज आरोप लगा रहे हैं वो खुद अपने गिरोह में झांक के देखें ना कि वो उनका बैकग्राउंड इतिहास क्या रहा है, भूगोल क्या रहा है, उनकी अपना कैरेक्टर क्या रहा है, राजनीतिक शुचिता की वो बात करते हैं, उनका राजनीतिक इतिहास क्या रहा है। तो इसलिए ऐसे आरोपों में कोई दम नहीं है। वो खुद इस तरह के जो आरोप लगा रहे हैं वो बेबुनियाद आरोप है।
मतलब आप कह रहे हैं कि आरोप बेबुनियाद हैं, लेकिन इस बात में कितनी सच्चाई है? क्योंकि जब 2014 के चुनाव की अगर हम बात करें तो यहाँ ये तो बात, इसमें तो सच्चाई तो आपको लगती है कि आप लोग झारखंड विकास मोर्चा के जो सिंबल था उसी से चुनाव जीत करके आए। हालांकि बाद में आफ्टर चुनाव अगर हम बात करें तो आप कह रहे हैं कि हम भाजपा में चले गए 6 विधायकों के साथ, जो कि कानून संगत है, न्याय संगत है, इसमें कहीं कोई गलत नहीं, आपका ये तर्क है।
नहीं, आप देखें कि झारखंड विकास मोर्चा के सिंबल पर जरूर हम लोग चुनाव जीत के आए, लेकिन उस समय आप जब पार्टी के सुप्रीमो आदरणीय बाबूलाल मरांडी जी खुद दो दो जगह से विधानसभा चुनाव हार गए, उनकी जमानत जब्त हो गई और उसके पहले वो लोकसभा चुनाव हार चुके थे और लोकसभा चुनाव के पहले भी उनकी पार्टी के 9-10 विधायक पहले भी भारतीय जनता पार्टी में विलय कर चुके थे, चले जा चुके थे और जो बची खुची पार्टी थी उसको लेकर हम लोगों ने विलय कर दिया। जो हम लोगों ने उनसे कहा भी आप स्वतः पार्टी में विलय कर जाइए और उनको हम लोगों ने समझाने का भी कहा। खुद वो राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी से बात भी उन्होंने किया था पार्टी को विलय विधानसभा चुनाव के बाद, और खुद वो पीछे हट गए। लेकिन उन्होंने जिस जहां हम लोगों ने बैठक की उस बैठक में उनको आना था, वो बैठक में नहीं आए और बाकी आदरणीय जानकी यादव जी की अध्यक्षता में बैठक हुई और पूरी हम लोगों ने सर्वसम्मति से पार्टी को विलय किया, तो वो खुद पीछे हट गए। तो उनकी इसमें आगे आगे बढ़ने का तो एक तरह से शुरुआत उन्हीं ने किया था और फिर वो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से बात करके फिर वो पीछे हट गए। तो हम लोग तो
क्या चुनाव से पहले भी बातचीत हो रही थी भाजपा के शीर्ष नेताओं से बाबूलाल जी की, और चुनाव के बाद भी हो रही थी?
बिल्कुल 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 उस समय भी असमंजस की स्थिति थी, चुनाव के पहले भी असमंजस की स्थिति, चुनाव के बाद भी असमंजस की स्थिति पैदा हो गई और लगातार देखिए, लगातार इस तरह के जो है असमंजस की स्थिति बनने के चलते ही एक बड़ा निर्णय हम लोगों ने लिया।
मतलब आप कह रहे हैं कि बाबूलाल मरांडी कंफ्यूज थे, वो बार्गेनिंग करने की कोशिश कर रहे थे बीजेपी से और इस वजह से एक कंफ्यूजन क्रिएट हुआ और फाइनली आप लोगों ने एक डिसीजन लिया कि हमें राजहित में बीजेपी के साथ चले जाना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल, एक बड़ा निर्णय हम लोगों ने राज्य हित में, राज्य की जनता के हित में हम लोगों ने, और सरकार स्थायी हुआ। आप देखें 4.5 साल से ज़्यादा सरकार की हो गई, कितनी तेजी से विकास के काम हुए। झारखंड बदनाम था बाहर में, झारखंड में सरकार चल नहीं सकती है, झारखंड में सरकार जो है अस्तित्व की सरकार चलती थी और विकास के मामले में झारखंड काफी पीछे चला गया था। अब काफी तेजी है, गुजरात के बाद झारखंड आज देश में दूसरा ऐसा राज्य है जो तेजी से विकास कर रहा है, हर सेक्टर में आज तेजी से विकास हुआ है।
लेकिन मंत्री जी, मैं आपको बीच में रोकना चाहूंगा। आप कह रहे हैं राजहित में आप लोगों ने निर्णय लिया, लेकिन विपक्षी पार्टियों के जो बड़े नेता हैं वो कह रहे हैं पैसे और पावर के लिए आप लोगों ने ये निर्णय लिया।
देखिए, विपक्षी की आरोप लगा रहे हैं, हेमंत सोरेन जी की मैं बात करता हूँ, आदरणीय गुरुजी शिबू सोरेन जी की बात करता हूँ, उनका इतिहास भूगोल क्या है आपको पता है। खुद नरसिंहा राव की सरकार को बचाने के लिए जब झारखंड आंदोलन की वो बात करता है, झारखंड मुक्ति मोर्चा, जब झारखंड आंदोलन चल रही थी उस समय जब नरसिंहा राव जी की सरकार को बचाने के लिए उन्होंने 4 करोड़ में उन लोगों ने सौदा किया था।
झारखंड को।
झारखंड मुक्ति मोर्चा ने नरसिंहा राव की सरकार को बचाने में झारखंड मुक्ति मोर्चा ने 4 करोड़ में सौदा किया था। 4 सांसद ने जो है सो सौदा करके जो है सो वोट देने का काम किया था, कांग्रेस की सरकार को बचाने का काम किया था दिल्ली में नरसिंहा राव, आदरणीय नरसिंहा राव जी की सरकार को। उस समय वो चाहते तो झारखंड राज अलग ले लेते, उस झारखंड राज के नाम पर सौदा करते कि झारखंड राज अलग दीजिए मैं वोट दूंगा आपको, लेकिन वो पैसे में बिक गए। आज वो क्या बात है, भारतीय जनता पार्टी थी, आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी ने नया राज्य दिया और आज झारखंड भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में, झारखंड एनडीए के नेतृत्व में झारखंड काफी तेजी से विकास की ओर आगे बढ़ रहा है। झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी की नीति सिद्धांत क्या रही है ये कि यहाँ झारखंड की जनता जानती है।
लेकिन मंत्री जी, मैं आपको फिर से एक बार रोकूंगा, एक सवाल मेरा महत्वपूर्ण है। इस बीच फैसले के बाद जो तमाम कई बड़े नेताओं के जो बयान आए हैं, उन बयानों को मैं देख रहा था, उसमें से कई ऐसे बयान थे जिसमें कहा जा रहा था कि ये न्याय जो है, ये जो पूरी स्क्रिप्ट, उनका कहना था ये जो फैसला विधानसभा अध्यक्ष ने सुनाया है, इसकी पूरी पटकथा जो है बीजेपी राष्ट्रीय मुख्यालय में लिखी गई थी, अध्यक्ष ने सिर्फ उसे पढ़ दिया है।
बिल्कुल नहीं, ये आरोप विपक्ष का काम है आरोप लगाना, विपक्ष आरोप नहीं लगाना, विपक्ष कोई भी निर्णय को थोड़ा कहेंगे कि ये निर्णय सही है, वो बौखला है, वो तो कोई भी बात बोलेंगे ना भाई।
तो आप कह रहे हैं कि वो बौखलाए हुए हैं।
ये माननीय स्पीकर के न्यायालय, माननीय स्पीकर महोदय ने विधि सम्मत न्याय संगत निर्णय दिया और विधि सम्मत और न्याय संगत हम लोगों ने विलय किया था पार्टी का, और 2/3 में हम लोगों ने विधायक के साथ विलय किया था। तो ये तो विधि सम्मत तो निर्णय आना ही था। अब चूंकि प्रक्रिया लंबी इसलिए चली कि काफी तेजी से स्पीकर महोदय ने ये गवाही की प्रक्रिया चलाई और लगभग 70 से ज्यादा गवाह हम लोग 6 विधायक के तरफ से जो है 70 से ज्यादा गवाह को उन्होंने लेने का काम, कई 30-40 गवाह हमारे को छांट दिए गए। तो फिर भी गवाही की इतनी तेजी प्रक्रिया करने के बाद भी आप कोर्ट में भी देखें कोई भी निर्णय होता है कितनी लंबी चलती है प्रक्रिया, लेकिन यहाँ पर माननीय स्पीकर ने कितना जल्दी त्वरित कार्रवाई करके निर्णय देने का काम किया। तो निश्चित रूप से विपक्ष का जो आरोप है वो आरोप में कोई दम नहीं है, वो बेबुनियाद आरोप।
लेकिन आपको क्या लग रहा है, इस बीच अगर हम बात करें तो भारतीय जनता पार्टी चुनाव आयोग पहुंच गई है। आपके नेता ये कह रहे हैं कि अब तो जेवीएम का विलय हो गया भाजपा में, तो इनका पार्टी का सिंबल ही जब्त कर लिया जाना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल, अब तो चुनाव आयोग में मामला जानी चाहिए और झारखंड विकास मोर्चा के नाम पर वो लोग जो दुकानदारी चला रहे हैं वो तो पार्टी तो पूरी विलय हो चुकी है और स्पीकर कोर्ट ने मान्यता दे दी और कि उसके सिंबल तो छिन जानी चाहिए, वो जो कंघी छाप लेगा वो छीननी चाहिए और चुनाव आयोग में मामला जाएगा।
लेकिन हम इस बीच बाबूलाल मरांडी हो, प्रदीप यादव हो या दूसरे हम नेताओं की बात करें, विपक्षी पार्टियों के बड़े नेताओं की, वो ये आरोप लगा रहे हैं भाजपा पे कि पहले तो आपने उनके पार्टी में डाका डाला, उनके 6 विधायकों को पैसा और पावर का लालच देकर के तोड़ लिया, अब चुनाव बेहद नजदीक है, 2019 के आम चुनाव, लोकसभा के चुनाव, इस बीच आप उनकी पार्टी पर भी कब्जा करना चाहते हैं, उनके सिंबल को भी हड़पना चाहते हैं, ये ठीक नहीं हो रहा है।
नहीं, ये तो क्या ठीक हो रहा है क्या ठीक नहीं हो रहा है तो चुनाव आयोग को डिसीजन लेना है। चुनाव आयोग के पास मामला जा रही है, चुनाव आयोग ने इसमें जो चुनाव आयोग उसमें निर्णय लेंगे, इसलिए इसमें डाका डालने वाली बात कहाँ से आ गई, ये तो निर्णय चुनाव आयोग को लेना है।
तो भाजपा ने डाका डाला है क्या, आपको क्या लगता
कहीं नहीं, कहीं नहीं, हम लोगों ने स्वतः निर्णय लिया, स्वतः राज्य में स्वतः सारे हमारी पार्टी के पदाधिकारियों ने, जो भी पदाधिकारी हम लोगों ने विलय किए, हमारे कार्यकर्ताओं ने विलय किया, हमारे प्रखंड से लेके जिला स्तर से और केंद्र नेतृत्व के हमारे नेताओं ने विलय का निर्णय लिया।
है राजहित में?
हम लोगों ने सभी 8 में से 6 विधायक ने हम लोगों ने निर्णय लिए और 2-4 दिन और रुक के अगर हम लोग विलय करते तो एक आध जो विधायक जो थे आदरणीय लातेहार के विधायक वो भी हम लोग के साथ विलय किए।
लेकिन मेरा इसी से जुड़ा एक सवाल, इस बीच प्रदीप यादव काफी ज्यादा हम कह सकते हैं एग्रेसिव नजर आ रहे हैं, उनके जो बयान है उसमें लगातार बीजेपी के जो शीर्ष नेता हैं वो निशाने पर हैं। प्रदीप यादव की क्या भूमिका थी आपके नजर में, ये जो पूरा बातचीत जो चल रही थी उस दौर की अगर हम बात करें?
नहीं, आदरणीय प्रदीप यादव जी एक बहुत बड़ी कमजोरी है आदरणीय मुख्यमंत्री आदरणीय बाबूलाल मरांडी जी का, काफ़ी कमजोरी है बाबूलाल प्रदीप यादव जी, और प्रदीप यादव जी ही के चलते ही आज झारखंड विकास मोर्चा का विलय हो गया भाजपा में। मैं मानता हूँ प्रदीप यादव जी अगर दल को बढ़िया से लेकर चलते तो शायद ये स्थिति राज्य में पैदा नहीं होती।
लेकिन इस बीच अब क्या लग रहा है कि अगला कदम क्या होना चाहिए भाजपा का, क्योंकि अब आम चुनाव बेहद ही नजदीक है, आचार संहिता मार्च के महीने में कभी भी लग सकता है। ऐसे में आपको क्या लग रहा है, अब जेवीएम का विलय भाजपा में हो चुका है, भाजपा कितना मजबूत हुई है इस आम चुनाव से पहले, और आपको क्या लग रहा है कितना फायदा इसको मिलेगा चुनाव में?
नहीं, भारतीय जनता पार्टी झारखंड में तो शुरू से ही मजबूत है। आज झारखंड में नहीं, पूरे देश में भारतीय जनता पार्टी और देश में नहीं विदेश की सबसे बड़ी, दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बन चुकी है भारतीय जनता पार्टी। और हमारे करोड़ों वर्कर हैं भारतीय जनता पार्टी के, जिसके बदौलत भारतीय जनता पार्टी खड़ी है। और इस राज्य में भी झारखंड आप देखें, झारखंड में देखें तो भारतीय जनता पार्टी हमेशा यहाँ पे ज़्यादा सीट हमेशा, चाहे लोकसभा हो चाहे विधानसभा की ज़्यादा सीटों पर हमेशा भारतीय जनता पार्टी की कब्जा रही है। और हम लोग के विलय के बाद से ही भारतीय जनता पार्टी काफ़ी अपने क्षेत्र में काफ़ी मजबूत हुई है और काफ़ी हम लोग भी अपने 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 आप को मजबूत किए हैं। भारतीय जनता पार्टी स्थायी तो दिया और हम लोगों ने स्थायी देने के बाद साथ साथ हम लोग अपने क्षेत्रों में भी भारतीय जनता पार्टी में आने के बाद, हमारे सभी वर्कर आने के बाद ज़्यादा हम लोग मजबूत हुए, पार्टी भी काफ़ी मजबूत हुई, हम लोग भी मजबूत हुए हैं।
मतलब आप कह रहे हैं कि आपने स्थायित्व दिया सरकार को,
तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी काफ़ी मजबूत हुई है। और इसका जो है आज जो निर्णय हुआ है माननीय स्पीकर के न्यायालय में, वो निर्णय का भी आने वाला चुनाव में प्रभाव हमको देखने को मिलेगा, अच्छा प्रभाव।
लेकिन ये जो पूरा चुनावी माहौल है, इस बीच जिस तरह से एक महागठबंधन बनाने की कोशिश हो रही थी, तमाम सियासी दल आ रहे थे, ऐसे वक्त में जब सीटों का बंटवारा को लेकर के खींचतान चल रहा था महागठबंधन में, जेवीएम का विलय हो गया भाजपा में, विधानसभा अध्यक्ष के फैसले के बाद आप चुनाव आयोग चले गए। आपको क्या लगता है कि भाजपा ने महागठबंधन का जो समीकरण था उसको पूरी तरह से बिगाड़ कर रख दिया है?
नहीं, झारखंड में महागठबंधन पिछले लोकसभा चुनाव में भी महागठबंधन यहाँ पे थी। आप देखें, महागठबंधन रहने के बाद भी भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ पे एनडीए ने 12 सीटें जीती है, 14 में से 12 लोकसभा सीटें जीती है। और इस बार 14 में से 14 सीटें झारखंड में हम लोग जीतने का काम करेंगे। और यहाँ पे जो महागठबंधन की बात आप करते हैं, महागठबंधन नेताओं का गठबंधन है, पार्टियों का गठबंधन, लेकिन जमीनी स्तर पर नीचे में वर्कर उसके गठबंधन में नहीं आ पाते हैं, क्योंकि एक नेता से दूसरे नेता का खींचतान है, वह एक वर्कर से दूसरे वर्कर का खींचतान है। भारतीय जनता पार्टी की जहां तक बात है, भारतीय जनता पार्टी कैडर आधारित पार्टी है। भारतीय जनता पार्टी के एक एक कार्यकर्ताओं के एक हुजूम है, हमारे शक्ति केंद्र हैं, हमारे बूथ कमेटी हैं, उसके माध्यम से कार्यकर्ताओं का महागठबंधन है, कार्यकर्ताओं का महागठबंधन है, महागठबंधन की ये कार्यकर्ताओं की महागठबंधन की हुजूम है इस पार्टी में। तो ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी के कोई कार्यकर्ताओं को या पार्टी को कोई प्रभाव नहीं पड़ता है कोई महागठबंधन होने से, क्योंकि अपने पास इतने वर्कर हैं, निचले स्तर के वर्कर के बदौलत भारतीय जनता पार्टी झारखंड में हमेशा जो है अच्छा रिजल्ट करती है। और इस बात तो आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी का जो 4.5 साल में जो विकास के काम उन्होंने किए हैं और आदरणीय मुख्यमंत्री श्री रघुवर दास जी के नेतृत्व में जो 4 साल में विकास के काम हुए हैं, इतनी तेजी से काम हुए हैं कि एक एक लोग आज एक खुश हैं।
आप किसान हो, चाहे नौजवान हो, चाहे आम मजदूर हो, आप जहां भी जाएं, लोगों में एक आशा जगी है। केंद्र की सरकार और राज्य सरकार से आशा जगी है, और आशा इतनी जगी है कि लोग आप ओपन भी लोग बोल रहे हैं, दबी जुबान से भी लोग बोल रहे हैं, और भारतीय जनता पार्टी मोदी जी के नेतृत्व में फिर से लोग मेजोरिटी देने के लिए जनता मूड बना के बैठी हुई है।
लेकिन मंत्री जी, विपक्षी पार्टी के तो नेता खुल के ये बोल रहे हैं कि आपको अपने विकास पर भरोसा नहीं था, इसलिए दूसरी पार्टियों पर आप डाका डाल रहे हैं।
नहीं, अगर विपक्षी पार्टी यदि इतनी मजबूत होती झारखंड में तो वो एक एक सीट, दो दो सीट बंटवारा के लिए क्यों लड़ रहे हैं आपस में? वो उन्हें लड़ना नहीं चाहिए ना, वो उसमें दम है तो।
नहीं, वो भी तो यही सवाल आपसे कर रहे हैं कि अगर भाजपा इतनी मजबूत थी तो उन्हें दूसरी पार्टियों पर डाका डालने की क्या जरूरत थी?
नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि उनको आपस में मिलने की क्या जरूरत है? ये तो जो ये सारे लुटेरे लोग जो मिल रहे हैं आपस में, ये देखो भारतीय जनता पार्टी का भय है, भारतीय जनता मोदी जी का भय है, रघुवर दास जी का भय, इनके विकास कार्यों का भय।
क्यों मिल रहा है? आपको क्या लग रहा है?
ये भय से ये इतना भयभीत हो गए हैं कि अब इनको लग रहा है कि किसी तरह से अपनी इज्जत बचानी होगी। कि पिछले लोकसभा चुनाव में आपने देखा मोदी जी के नाम पर किस तरह जनता ने मैंडेट दिया प्रदेश में, और इस बार भी मोदी जी के काम से जनता एकदम से मैंडेट देने के लिए मन बना के चुकी है। अब उनको ये लग रहा है कि हम किसी तरह अपना अस्तित्व बचाएं, अपने अस्तित्व की रक्षा के लिए वो गठबंधन कर रहे हैं।
नहीं, अपने अस्तित्व की रक्षा कर रहे हैं, क्योंकि हमने आपके बीजेपी के कई नेताओं के बयान देखे।
जब उनकी मैं उनसे पूछ रहा हूँ, मैं आपसे
मैं एक कोट भी करना चाहूँ, मुख्यमंत्री का भी हमने बयान देखा और कई बड़े नेताओं का बयान देखा, वो कह रहे हैं कि वो अपनी दुकानदारी बचाने के लिए ये पूरा महागठबंधन कर रहे हैं।
पूछ रहा हूँ साहब। हाँ ठीक है, ठीक, मैंने सही कहा। हमारे भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने अगर कहा है कि वो दुकान बचाने के लिए, बिल्कुल दुकान बचाने के लिए तो गठबंधन कर ही रहे हैं वो। अब बताइए उस महागठबंधन में प्रधानमंत्री कैंडिडेट कौन है? कौन है प्रधानमंत्री के कैंडिडेट? देश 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 जानना चाहता है, देश का 1.25 करोड़ जो 125 करोड़ जो जनता है वो जानना चाहती है, झारखंड की 3.25 करोड़ जनता जानना चाहती है कि भाई आपके महागठबंधन के प्रधानमंत्री कैंडिडेट कौन है, किसके नेतृत्व में ये महागठबंधन? कोई नेतृत्व नहीं।
नहीं, यहां तो जो महागठबंधन किया गया उसमें कहा गया कि राहुल गांधी के नेतृत्व में यह महागठबंधन है,
तो मैं कोई नेतृत्व भाई झारखंड एक छोटा राज्य है, यहाँ की मैं बात नहीं कर रहा।
लेकिन मोदी का विकल्प क्या है इनके पास?
मैं एक बात भाई, आप राहुल को उत्तर प्रदेश में राहुल जी को गठबंधन में क्यों नहीं रखा गया? उत्तर प्रदेश में राहुल जी कहाँ चले गए गठबंधन में? कांग्रेस कहाँ चली गई गठबंधन में? ऐसी बात नहीं है।
नहीं तो फिर ऐसा क्या हुआ कि उत्तर प्रदेश में जब सपा और बसपा ने कांग्रेस को अपने साथ नहीं लिया, लेकिन यहां पर झारखंड मुक्ति मोर्चा कांग्रेस के साथ आ गई, उन्हें अपना नेता मान ली, क्या मजबूरी है, आपको क्या लग रहा है?
नहीं, यहाँ पे पूर्व में भी आप देखें, पहले भी यहाँ पे कांग्रेस और जेएमएम का गठबंधन रहा है, और कई बार कांग्रेस पार्टी ने झारखंड मुक्ति मोर्चा को धोखा दिया है, और कई बार गुरु जी का बयान भी आपने देखा होगा, आदरणीय गुरु जी का अखबार में बयान भी आया है, और फिर धोखा देगा। धोखा देने वाली पार्टी ही कांग्रेस है। लोकसभा का चुनाव के बाद आप देख लेंगे, विधानसभा चुनाव के आने दीजिए समय ना। अभी मनीष जी यहीं पे हैं, आपकी चैनल भी है, हम उसमें भी हम आपसे बात चैनल में आऊँगा, आपके चैनल में मैं आऊँगा, उसमें भी आप देख लेंगे महागठबंधन का क्या हस होगा झारखंड में। महागठबंधन कौन कोना में कौन गठबंधन फेंकाएगा वो भी आप देख लेंगे, क्योंकि अभी लोकसभा का चुनाव है, अभी लोकसभा में अभी भी किचकिच है, अभी भी चीजें स्पष्ट नहीं है, और आगे भी चीजें कुछ स्पष्ट नहीं होने वाली है। और गठबंधन महागठबंधन बनाने से भी झारखंड में कोई फलाफल उनको मिलने वाला नहीं है, रिजल्ट उनका जीरो होगा। ये भारतीय जनता पार्टी के प्रति जनता का ने मन बना लिया है। जनता मोदी जी को देखना चाहती है दोबारा देश का प्रधानमंत्री। मोदी जी के नेतृत्व में जो मान सम्मान देश का बचा है, और गांव गरीब में जो गांव गरीब किसानों का जो विकास हुआ है, देश में विकास हुआ है, लोगों को लग रहा था जो देश एक घोटालाबाज का देश के रूप में जाने लगा था, बड़े बड़े घोटाले के मनमोहन सिंह जी के कार्यकाल में हुआ। मनमोहन सिंह को अगर एक और प्लस एक दो बोलने के लिए सोनिया गांधी जी से इजाजत लेना पड़ता था। तो आज एक नेतृत्व करने वाला प्रधानमंत्री, भारत नहीं दुनिया को नेतृत्व करने वाला प्रधानमंत्री देश को मिला है और तो दुनिया आज देश की जनता देख रही है। और निश्चित रूप से आप देखेंगे कि लोकसभा के चुनाव में फिर से 400 से प्लस सीट आपका जो है एनडीए जीतेगी।
लेकिन रणधीर जी, आप जिस क्षेत्र से आते हैं, मैं संथाल परगना की बात करना चाहूंगा, क्योंकि संथाल परगना जो है बीजेपी के लिए लोकसभा चुनाव में अच्छे परिणाम लेकर नहीं आया। अगर हम पिछले लोकसभा चुनाव की बात करें तो राजमहल की जो सीट थी वो झारखंड मुक्ति मोर्चा निकाल गई, ले गई। दुमका की सीट मोदी वेव होने के बावजूद शिबू सोरेन जीत गए। हालांकि गोड्डा पर आपकी जीत हुई है, लेकिन इस बार 2019 की हम बात करें, क्या एक्शन प्लान है, कैसे आप इस गढ़ में घुस पाएंगे आप?
नहीं, बिल्कुल, आप संथाल परगना में लगातार आदरणीय मुख्यमंत्री जी का कैंपेनिंग लगातार, वहाँ संथाल परगना के विकास के लिए इतने काम हुए हैं और खासकर ट्राइबल के क्षेत्र में ट्राइबल आदिवासी भाइयों बहनों के बीच में सरकार ने जो काम किया, गैर आदिवासी मुख्यमंत्री होते हुए भी उन्होंने आदिवासी समाज के लिए जो काम किया इस राज्य में, तो आदिवासी समाज समझ रही है इस चीज़ को। और इस बार गैर आदिवासी के साथ साथ आदिवासी मतदाताओं का काफ़ी झुकाव बढ़ा है भारतीय जनता पार्टी की ओर। और इसका परिणाम आप देखेंगे कि इस बार संथाल परगना की तीनों सीट हम लोग जीतेंगे, राजमहल भी हम लोग जीतेंगे, दुमका भी जीतेंगे। और पिछले चुनाव में जहाँ तक है, आदरणीय गुरु जी जब चुनाव के समय आते हैं तो किसी न किसी तरह से बीमारी का बहाना कर देते हैं, उसे लगता है कि वो बीमार हो गए, अब शायद अब कल ये स्थिति बन जाती है, इसके चलते वहाँ एक सहानुभूति वो पैदा करते हैं। अब वहाँ की जनता जान गई कि हर बार ये सहानुभूति पैदा करते हैं, ये सहानुभूति अब चलने वाली उनकी नहीं है। और इस बार हम लोग सीट दुमका भी जीतेंगे इस बार।
मतलब पिछली बार लेकिन जो गलतियां हुई थी रणनीति के रूप से हम कह सकते हैं, क्योंकि मोदी वेव का फायदा तो आपको 12 सीटों पर मिला।
पिछली बार मैं भी भारतीय जनता पार्टी में नहीं था, तो इस बार मैं भारतीय जनता पार्टी में हूँ, तो मेरे विधानसभा से भी और अगल बगल के विधानसभा में काफ़ी ताकत हम लोग लगाएंगे और काफ़ी ज़्यादा बढ़त भारतीय जनता पार्टी को दिलाने का काम करेंगे।
मतलब आप कह रहे हैं टीम बीजेपी एक साथ मिलकर के काम करेगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन इस बीच गोड्डा की बात करना बेहद ही जरूरी है। आप उस संसदीय सीट से आते भी सारठ से आते हैं, ये बताइए कि इस बार की जो लड़ाई है वो बेहद ही दिलचस्प होती हुई गोड्डा में नजर आ रही है। एक तरफ प्रदीप यादव दावा ठोक रहे हैं, हालांकि आपने उनकी पार्टी पर ही अब दावा ठोक दिया है, उनका सिंबल खत्म कर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस और जेवीएम के बीच में सब कुछ ठीक चलता हुआ नजर नहीं आ रहा है। अब तो हम, माफ कीजिएगा, मुझे अब ये बोलना पड़े चाहिए कि बाबूलाल मरांडी और कांग्रेस के बीच में सब कुछ ठीक चलता हुआ नजर नहीं आ रहा है। तो ऐसे स्थिति में आपको क्या लग रहा है गोड्डा में क्या होगा?
नहीं, गोड्डा भारतीय जनता पार्टी जीतेंगी। और गोड्डा के जो हमारे कैंडिडेट हैं, जो वहाँ के स्थानीय सांसद हमारे निशिकांत दुबे जी, काफ़ी मेहनती सांसद हैं और काफ़ी उन्होंने विकास की योजनाएं लाई है वहाँ पे, केंद्र सरकार और चाहे राज्य सरकार से हमेशा मुखर होकर और गोड्डा के जो पिछड़ा जिला हुआ करता था, गोड्डा पिछड़ा लोकसभा क्षेत्र हुआ करता, काफ़ी तेज़ी से आज वहाँ विकास हुए हैं। चाहे एम्स हो, चाहे वहाँ रेल लाइन की बात हो, चाहे वो अनेक तरह की योजनाओं को वहाँ पर लाने का उन्होंने काम किया है। और लगातार हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी दिल खोल के गोड्डा को आगे बढ़ाने में काम किया है। तो निश्चित रूप से इसका फायदा वहाँ की जनता देगी और वो लगातार वो जनता के बीच में जुड़े हुए रहे हैं सांसद वहाँ के हमेशा।
लेकिन पूर्व सांसद फुरकान अंसारी की बात करें, वो कह रहे हैं कि अगर मुझे टिकट मिलता है तो मैं निशिकांत दुबे को हरा के दिखाऊंगा। प्रदीप यादव कहते हैं कि मुझे टिकट मिला तो मैं पक्का हरा दूंगा।
नहीं, वो तो आंकड़ा देखें तो पिछले चुनाव में वहाँ पे फुरकान अंसारी जी सेकंड रहे थे, उनको 3 लाख से ऊपर वोट आई थी। तो इस नाते वो अपना दावा कर रहे हैं। प्रदीप जी भी वहाँ 2 बार चुनाव लड़ चुके हैं, 2 बार से वो भी चुनाव हार रहे हैं वहाँ से। 2 लाख से नीचे हमेशा वोट होना था।
लेकिन दोनों जो बड़े नेता जो हैं, प्रदीप यादव या फुरकान अंसारी, जो दम ठोक रहे हैं, जो दावा कर रहे हैं कि बीजेपी को करारी शिकस्त दे देंगे, कितनी सच्चाई है इसमें?
मैंने तो आपको कहा ना, मनीष भाई, मैंने आपको पहले भी कहा, ऊपर के पार्टी और नेता मिल जाने से नीचे में मिलने वाले लोग नहीं हैं। वहाँ फुरकान अंसारी की अपनी लॉबिंग है, प्रदीप यादव की अपनी लॉबिंग है, एक लॉबिंग दूसरे लॉबिंग के साथ खड़ी नहीं होगी ना। इसका भी फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा।
लेकिन इस बीच इरफान अंसारी, जो कि फुरकान अंसारी के बेटे हैं और विधायक भी हैं, उनका एक बयान बहुत ही महत्वपूर्ण देखने को मिल रहा है। वो ये कह रहे हैं कि कांग्रेस के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं डॉक्टर अजय कुमार, वो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष के तौर पे काम नहीं कर रहे हैं, वो जेवीएम के नेता के रूप में काम कर रहे हैं, क्योंकि वो उनकी पुरानी पार्टी है। इस बयान से आप कितने सहमत हैं?
नहीं, बिल्कुल, इरफान अंसारी जी अपने इलाके में काफ़ी मेहनत करते हैं जामताड़ा विधानसभा क्षेत्र में, और स्वाभाविक रूप से वो फुरकान अंसारी जी वहाँ से हमेशा चुनाव लड़ते हैं गोड्डा से, तो उनकी दावेदारी बनती है, जिस नाते वो बोल रहे हैं। हालांकि अब की ये कि इस बात में उनकी कितनी दम है तो वही बता सकते हैं, लेकिन अब आरोप उन्होंने लगाया है, हमने भी मीडिया में देखा है कि उन्होंने आरोप लगाया है।
तो आपको क्या लग रहा है कि बीजेपी को महागठबंधन के अंदर जो लड़ाई चल रही है, अंदरूनी जो कलह है, उसका लाभ मिलेगा, विकास का लाभ मिलेगा, या फिर आपको लगता है कि बीजेपी के मोदी वेव के सामने कोई टिक नहीं पाएगा?
नहीं, मैं सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी फायदा जो हम लोग को नजर आ रहा है, जनता फिर से मोदी जी को प्रधानमंत्री देखना चाह रही है। दूसरा, महागठबंधन के पास प्रधानमंत्री कैंडिडेट नहीं है, कौन प्रधानमंत्री कैंडिडेट होगा ये तय नहीं है, इसलिए ऐसे महागठबंधन, ऐसे गठबंधन में जनता जाना नहीं चाहेगी। वो जो देश आज आगे बढ़ रहा है, आज गरीबों का काम हो रहा है, गरीब आगे का आज गरीबी दूर करने की दिशा में अनेकों काम हुए हैं इस देश में, तो किसानों के लिए अनेकों काम हुए हैं इस देश में, तो नहीं चाहेंगे किसान और आम जनता की जो है वो अपना एक अंधेरा में फिर से जाएं। वो ये उजाले की ओर आए हैं, तो निश्चित रूप से आप देखेंगे कि एक मोमेंट बनेगा, मोमेंट अब बनने की प्रारंभ हो गई है देश में। मोदी जी के नाम पर, भारतीय जनता पार्टी के नाम पर एक मोदी लहर फिर से चल रही है, शुरुआत हो चुकी है देश में, और इस मोदी लहर की आंधी में सारे महागठबंधन चकनाचूर हो जाएंगे।
एक आखिरी सवाल मेरा, हेमंत सोरेन जो नेता प्रतिपक्ष भी है और विधानसभा में विपक्ष का चेहरा कांग्रेस और बाकी पार्टियों ने उन्हें विपक्षी पार्टियों ने घोषित किया है, आपको क्या लग रहा है कि वो एक कोई फैक्टर बन पाएंगे इस आम चुनाव में, लोकसभा चुनाव में?
नहीं, कोई फैक्टर लोकसभा का चुनाव में तो मैं झारखंड मुक्ति मोर्चा को जहाँ तो हमने मानगोंडा में देखा कि 4 सीट दे दिया, तो उन्हें तो कांग्रेस ने ऐसे ही कम कर दिया, कमजोर करके रख दिया है। जहाँ तक बात है कि हेमंत सोरेन जी का नेतृत्व तो कांग्रेस क्यों स्वीकार करेगी झारखंड में, मुझे नहीं लगता कोई स्वीकार करेगी।
इस चुनाव में वो कोई फैक्टर होंगे आपको लगता है हेमंत?
नहीं, कोई फैक्टर नहीं होंगे चुनाव में, इस चुनाव में कोई फैक्टर नहीं होंगे। और झारखंड मुक्ति मोर्चा का जो भी रहा सा कसर है आने वाले चुनाव में आप देखें उखड़ जाएगी वो पार्टी। आज उनके पास 2 सांसद है, मुझे लगता है कि एक भी सांसद उनका आने वाला लोकसभा चुनाव में नजर नहीं आएगा।
तो ये डबल इंजन की जो सरकार है ये 14 के 14 स्टेशन तक पहुंच जाएगी आपको लगता है?
100% पहुंचेगी, 100% पहुंचेगी। और मोदी जी और आदरणीय मुख्यमंत्री रघुवर दास जी ने जो काम किए हैं और जो एक वेव है, अब आप गाँव में जाके देखें, शहरों में देखें, हर जगह मोदी जी का नाम पर लोग वोट करने के लिए मन बना चुके हैं जनता। और जो मोदी जी के विकास के काम को लोगों ने सहारा है और सपोर्ट देने का भी लोगों ने निर्णय ले लिया है और काफ़ी तेजी से जो विकास हुए हैं देश में, इसका रिजल्ट आपको इस चुनाव में देखने को मिलेगा।
चलिए मंत्री जी, Zee Bihar Jharkhand से बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे झारखंड के कृषि मंत्री रणधीर सिंह, जो पहले जेवीएम के बागी विधायक कहलाया करते थे, लेकिन अब इनकी नई पहचान है भारतीय जनता पार्टी के विधायक। काफी खुश नजर आ रहे हैं, साथ ही साथ ये दावा भी कर रहे हैं कि आगामी लोकसभा चुनाव में बीजेपी की लहर पूरे प्रदेश में देखने को मिलेगी। आज के लिए फिलहाल इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।